तो इसके पहले क्लास में हम लोगों ने इसके पहले क्लास में हम लोगों ने देखा था forward bias, reverse bias, क्या होता है और diode, ideal diode या simplified circuit model क्या होता है या approximate circuit model क्या होता है उसमें हम क्या करते हैं उसके बारे में देखा था और कुछ हम लोगे ने नहीं देखा आज हम क्या दिखेंगे एप्लिकेachากners डायोड तो एप्लिकेशन डायोड में हम दू पॉइंट्स पडहें गी क्या कि एप्लिकेशन इप्लिकेशन आप क्या होगा डायोड इसमें जनरल क्या होता है डायोड को दो तरस इच किया जाता है, एक क्या बोलते हैं जेनरल पर्पस डायोड और इसमें क्या होगा इस्पेसल पर्पस डायोड, ठीक है तो जेनरल पर्पस डायोड इसमें जेनरली क्या है लाइट LED के बारे हम पढ़ेंगे है जीनर डायोड जेनरली हम क्या पढ़ेंगे इसमें जीनर डायोड ठीक है उसके बाद क्या होता है LED के बारे हम पढ़ेंगे लाइट एमिडेट डायोड और सूलर सेल ठीक है यह सब लेकिन मैं के वल यह पढ़ाऊंगा आप लोगों को कि इसमें क्या होगा डायोड एज क्या होगा डायोड यहां क्या पढ़ेंगे डायोड डायोड एज रेक्टिफायर इसके बारे में हम पढ़ेंगे ठीक है तो डायोड एज रेक्टिफायर तो रेक्टिफायर भी क्या होगा रेक्टिफायर क्या होता है इसके बारे में पढ़ते हैं तो डायोड एज ए रेक्टिफायर रेक्टिफिकेशन एक process होता है Rectification क्या है Rectification is the process in which we convert AC signal into the pulsating DC not pure DC Diode का जो काम होता है AC signal को pulsating DC में convert करने के लिए हम क्या करते है तो Rectification का मतलब क्या होता है यहां सिंपल लिख देंगे डायोड डायोड इस क्या होगा यूज़ यूज़ टू कनवर्ड कनवर्ड एसी सिगनल इंडू क्या होगा पलसीटिंग डीसी सिगनल नट यूर डीसी ठीक है इसमें एकाम अब डायोड यूज़ जो होता है इसदेखो और यूज़ यूज़ एक्टिफIEर जो तीन तरह के शचोर पन भर्ड है क्या होगा सुझ क्या बहुआ है क्या होगा हाफ हाफ मेश में यूज़ मैं प्रेक्टिफयर और एक होता है ब्रीज वेव रेक्टिफायर का मतलब क्या हुआ इट विल आइदर कंड़क्ट पर पॉजिटिव हाफ साइकल और निगेटिव हाफ साइकल ये क्या होगा इज रेक्टिफायर होगा इट विल पॉजिटिव हाफ साइकल और way रेक्टिफायर होगा इबहिं च्रकल दोनों के लिए क्या करेगा बात समज़ में आया क्या होगा तो हम वन बाई बन देखते जाता है ठीक है कि वहली याद रखना है यहां कि क्या होगा कि डायोड की केस में क्या हो गया यदि करेंट क्या होगा एरो हीड की डायरेक्शन में करेंट फ्लो हो रहा है तो डायोड भी हैव लाई के क्या होगा ठीक है देखो क्या होगा यहां हाफ हाफ वीव रेक्टिफायर हाफ वेज रेक्टिफायर देखो क्या है यह डायोड है ठीक है यहाँ चली के ऐसी ट्रांसपर्मर भी उच कर सकते हो नहीं भी उच करोगा दो चलेगा कोई ट्रांसपर्मर जरूरी नहीं है यह वेज़ करें लेकिन आप कर भी सकते हैं तो यह क्या होगा देखो यह primary side होगा यह क्या होगा secondary side यहां आमने क्या किया है AC signal यूज किया है ठीक है यह transfer तो this is primary इसकी cross show इसको हम क्या बोलेंगे VP primary और यह क्या होगा V secondary voltage ठीक है and this is diode तो यह आपको मालूम है कि क्या होगा for positive यहां देखोगे input कुछ ऐसे होगा क्या होगा input कुछ ऐसे होगा ठीक है input यहां क्या है time I mean sinusoidal है तो यहां output मिलेगा ठीक है यहां थोड़ा और इसको नजदी कर देता हूं तो यहां क्या होगा देखो यहां भी आउटपुट तो यहां जब output ड्रॉ करोगे तो क्या होगा देखो कि diode जो होगा क्या होगा only it will conduct for क्या होगा positive पॉजिटिव हाप साइकल ही क्या हो जाएगा तुम्हारा भी आउटपुट वी आउटपुट इक्वाल टू क्या हो जाएगा भी एस ठीक है और इधर क्या होगा time यह समझ में आए कि positive हाप साइकल होगा तो देखो positive हाप साइकल में क्या होगा plus हो जाएगा और क्या होगा डायोड यहां लिखना है कि यह डायोड डायोड विल कंड़क्ट वनली फॉर क्या होगा फॉर पॉजिटीव आप साइकल हाप साइकल ठीक है that is क्या लिख होगे that is for positive half cycle for positive half cycle it will be kya होगा it will be forward bus ठीक है for negative half cycle क्या होगा for negative half cycle it will kya होगा it will become reverse bias and act as क्या होगा act as open switch किसकी तरह काम करेगा open switch की तरह क्या होगा काम करेगा तो इन्पुट क्या होगा केवल positive half cycle में क्या होगा आपको input मिलेगा और negative half cycle में क्या होगा input नहीं मिलेगा ठीक है समझ में आया ना तो आप देखो यदी input देखो तो input signal की frequency क्या होगा f होगा तो क्या होगा यदी input if क्या होगा if frequency frequency of क्या होगा input signal is क्या होगा f then क्या होगा then frequency प्रिवेंसी, आप क्या होगा, आउट्पूट, सिगनल, विल बी क्या होगा, विल बी अल्सो, अल्सो, एफ, एफनेट, ठीक है, समझ में आया है न, एफनेट, तो यह आपको क्या करना है, ध्यान, देना है, कि पॉजिटिव आप साइकल के लिए, एक अंड़क करेगा, न नहीं यदि मैं क्या करूँ इसके polarity को इधर reverse कर दो तो क्या हो जाएगा automatic क्या हो जाएगा यह negative half cycle के लिए क्या होगा conduct करेगा positive half cycle के लिए conduct नहीं करेगा अब यहां होता है peak inverse voltage एक term आपको मिलेगा अब देखो यहां जो output मिल रहा है यह सी as well as क्या मिल रहा है disease ले इसका नाम क्या है pulsating disease ले तो piv क्या होता है peak inverse inverse voltage of diode is equal to क्या हो जाएगा Vm अरे इस क्या होगा देखो ध्यान से इसका जब equation लिखोगे देखो यह क्या हो जाएगा Vp is equal to क्या होगा Vm sin omega t समझ में आया न तो यह आपको Vm peak inverse voltage इसका form क्या peak inverse I mean maximum क्या होगा secondary voltage is called क्या होगा peak inverse voltage ठीक है उसके बाद क्या होता है full wave rectifier full wave rectifier क्या होता है मैं आपको बता दो full wave देखो यहां क्या हम सेंटर टेप ट्रांसफर्मर यूज करते हैं क्या करते हैं यहां सेंटर टेप ट्रांसफर्मर हम यूज करते हैं यहां एक डायोड होता है D1 और एक यहां डायोड होगा D2 यहां RL ठीक है RL यहां भी ले सकते हैं यहां यहां भी हम देखो यहां सेंटर टेप ट्रांसफर्मर होता है क्या होता है सेंटर टेप ट्रांसफर्मर होगा RL यहां हम कनेक्ट कर देते हैं ठीक है ठीक है यह RL होता है ठीक है यह सेंटर टेप ट्रांसफर्मर होता है गोल्टेस इसके एक्रोस लेते है अब देखो यहां क्या होगा एगेन यह क्या हो जाएगा तुम्हारा बीपी अब देखो पॉजिटिव आप साइकल में क्या होगा पॉजिटिव यह निगेटिव ठीक है और यह क्या हो जाएगा निगेटिव यह जाएगा तुमारा यह पॉजितिव यह क्या हो जाएगा तो पॉजितिव आप साइकल में नीगीटिव हो जाएगा तो क्या लुक्ष कौर्ण इन फूल वेव रेक्टिफायर देखो यहां ऐसे यहां हम इनपूर्स सिगनल दें ठीक है यह वीपी हो गया और इसका इक्वेशन क्या लिखें वीपी इस इक्वाल टू वी एम साइन ओमेगा टी तो यहां जो होगा हो क्या हो जाएगा हमेशा देखो यह प्लस और यहां क्या होगा बाइनस ठीक है तो यह डी टू हो गया तो किवल याद रखना है कि फूल वेव रेक्टिफायर जो होता है हो क्या होता है इट विल कंड़क्ट फॉर पॉजिटिव एज वल आज निगीटिव हाफ साइकल ठीक है तो क्या होगा प और पॉजिटिव होगा और चिक है रहओ साइकलम हाइव ठीक है रहओ सािट पॉजिटिव पॉजिटिव अपॉजिग पॊजिटिव एज इस लगे रहओ साइकलर है पॉसितिव हाप साइकल लिखना चाए हाप हाप साइकल एस वेल एस निगेटीव हाप साइकол ठीक है समझ में आया है نا अब देखो यहां क्या है समझ मिं आया है इन पोजिटिव आप साइकल क्या हो जाएगा देखो मैं यहां नाम देता हूँ यह point A हो गया और यह क्या हो गया अब भी हो गया और क्या होगा during during क्या होगा during positive half cycle point point A will be positive positive and D will be क्या होगा D will be negative hence hence क्या हो जाएगा hence D1 D1 क्या होगा will be क्या होगा forward forward बैस और D2 जो हो जाएगा क्या होगा reverse बैस तो positive half cycle में केवल क्या हो जाएगा तुमको यह जो input होगा हो क्या हो जाएगा output वो चला जाएगा और यह क्या हो जाएगा open circuit की तरह काम करेगा ठीक है उसी तरह क्या होगा during दूरिंग निगेटिव हाफ साइकल दूरिंग निगेटिव हाफ साइकल क्या होगा A will be negative A will be negative while B will be क्या होगा B will be positive hence D1 क्या होगा hence D1 जो होगा क्या होगा forward reverse बैस हो जाएगा और hence क्या होगा D1 will be क्या होगा reverse biased और D2 will be क्या होगा forward biased चीक है इसलिए क्या होगा देखो D1 and D2 जो है डायोड जो है positive as well as क्या है negative दोनों साइकल के लिए क्या है कंड़क्ट कर रहा है अब यहाँ यदि आउट्पूट के ग्राफ ग्राव करूगी ठीक है तो ही क्या है देखो V आउट्पूट यहाँ भी आउट्पूट लेंगे इधर यह माइनस और ही क्या हो जाएगा प्लस भी आउट्पूट यहाँ ठीक है तो यहाँ क्या हो जाएगा कुछ ग्राफ ऐसे हो जाएगा देखो यह क्या होगा D1 D2 D1 D2 D1 D1 तो यदी क्या है देखो इसका फ्रीक्वेंसी क्या है F है इनपूट की तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितना हो जाएगी 2F हो जाएगे क्या विक्याइन क्या हाँ हाँ समझ में आहा udah जाएगा इसमें D1 conduct करेगा D2, D1, D2, D1, D2 and 2. ठीक है? समग जाया? तो केवल इसमें क्या करना है? याद रखना है. यहाँ याद रखना है कि PIV rating होता है. Peak inverse voltage होता है. Full wave rectifier में क्या होता है? 2 होता है. 2 भी है. ठीक है? तो यह तुमको याद रखना है. तो इसमें क्या होगा? कि PIV, Peak inverse voltage कितना होगा? 2, VM होगा. 4 क्या होगा? 4 full wave rectifier. ठीक है? 4 full wave rectifier के लिए यह होता है. बात समझ में आया. इसके बाद हम आते हैं. Breach wave rectifier. आते ही आते हैं. 4. क्या है. 4. क्या आते हैं. कि वीज वेव रेक्टिफार कि अ कि अ हुआ है कि यह क्या होगा डीवन कि तुम्हारा यहां क्या करें देखो यहां इन्पूट दे रहे हैं कि इसे कोई जरूरी है यहां डायरेक्ट भी हम कर सकते हैं सेंटर टेप ट्रांसपर्मर कोई जरूरी नहीं है कि होना ही चाहिए तो ब्रीज वेव रेक्टिफार में क्या होगा देखो यहां से इसका इसकी पुलरीटी मुझे रिवर्स करनी चाहिए नहीं तो सब एक ऐसे इसको लिखिए या इसको डी थ्री यहां देखो यह क्या है तो इनपुट जाम दे रहे है क्या है है a site with a 100го हो नडिए हम collision हो है यहीँ मुझे क्या करना है यहां आध़ीpose, आध़ीमयद कीकष्टत कश्रानु है य आध़ पॉसिटिव आप साइकल में देखो पॉसिटिव हाप साइकल में क्या होगा देखो ए जो पॉसिटिव हो जाएगा और बी क्या हो जाएगा तमारा नेगेटीव हो जाएगा समझ में आए ना देखो डीवरींग तो मैं यहां लिखते जाता हूँ डीवरींग क्या हो जाएगा डीवरींग positive half cycle क्या हो जाएगा point potential क्या होगा potential at point a equal to क्या होगा plus b ठीक है potential at point b क्या होगा minus b ठीक है तो क्या हो जाएगा hence क्या हो जाएगा d1 d1 देखो तो d1 and d4 क्या हो जाएगा d1 and d4 will be क्या होगा तो इस सिच्वेशन में क्या हो जाएगा output समझ में आ न डीवरींग नीगेटिव half cycle क्या हो जाएगा डीवरींग डीवरींग नीगेटिव half cycle क्या हो जाएगा डीवरींग नीगेटिव half cycle again देखो क्या होगा potential potential at point a क्या हो जाएगा नीगेटिव and potential at point b will be क्या होगा विल बी पोजिटिव d1 जोगा d2 and क्या होगा d4 d3 और क्या हो जाएगा forward पोवर्ड बैस्ट यह फोवर्ड बैस्ट हो जाएगा और यहां लिक ले ना डी टुए द डीतुी दे रिवर्स बाऊसट तो रिवर्स बाइसट मेंक chat of a.o.o.pon सुंइट की तरह और क्या स्विछ की तरह लाया अन्वाınız क्या होगा जाएगा दी फोर आर क्या हो जाएगा reverse bast ठीक है तो कुछ नहीं अब उसके बाद हो गया बस यही तो point mind में रखना है दूसरा कुछ नहीं है तो again यदि input दिया हुआ है तो output क्या हो जागा देखो देखो द्यान से A input B in ठीक है और यहां क्या हो जागा देखो ठीक है ठीक है तुम्हारा B output यहां क्या हो जागा देखो यह positive यह negative पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव यहां क्या हो जागा देखो पंड़क करेगा D2, D3 फिर D1, D4 एंड सो अग तो यहां इसकी फ्रिक्वेंसी एगेन क्या है Fnut है तो इसकी फ्रिक्वेंसी कितने भी जाएगी 2 Fnut समझे में आया क्या यह तुम्हारा क्या हुआ आउट्पुट मिला और एक क्या था तो यहां यहां भी पीक इनवर्स वोल्टेज होगा पी आई भी जो होगा तो क्या होगा Vm हो जाएग यह ग्राब देख़ए इसका जो Vn is equal to क्या होगा Vm साइन क्या होगा याद रखना है कि forward भायस मेंच जो Input signal होगा उसी को क्या करेगा PASS कर देगा reverse में क्या करता है इसको Block कर देता है बस यही है कि forward भायस में देखो यह पास हो रहा है reverse में क्या हो जाएगा reverse में Block करता है ठीक है उसके बाद हम आते है Special Purpose Diode के बारे मे pale क्या होगा जीनर डायोड इसमें पहला जायो क्या है जीनर डायोड इसका सिम्बॉल जो होगा हो क्या होगा यह मैं बता देता हूँ देखो ठीक है यह जीनर डायोड है सिम्बॉल है जीनर डायोड का ठीक है अब देखो क्या है जीनर डायोड का जो काम होता है यह बनाया कैसे जाता है तो थोड़ा सा मैं बता देता हूं कि जीनर डायोड क्या होगा देखो जीनर डायोड अल्वेज क्या होगा अल्वेज वर्क पीन क्या होगा रिवर्स biased condition biased condition ठीक है पारला point रहे है it क्या होगा it is highly doped क्या होगा highly doped doped PN Janssen क्या होगा Janssen Diode ठीक है क्या हो जाएगा highly doped PN Janssen Diode it always worked ठीक है उसके बाद क्या होगा electric field electric field electric field exists on the क्या होगा on the Janssen add the Janssen add the Janssen age क्या होगा very high ठीक है ये तुमको क्या करना है अब ये याद रखना इसका जो huge है ये तो simple है कि इसमें क्या होता है कि वह याद रखना है reverse bus condition में क्या होगा operate करता है और इसमें होता क्या है इसका काम क्या है उसके बारे में हम देखेंगे ये तो symbol हो generally मैंने बताया था कि Jiner breakdown क्या होता है मैं आपको explain कर देता हूँ क्या होता है कि जब क्या होगा सोचो ऐसे कि दो थारा के breakdown होते है एक को बोलते है Avalence breakdown और दूसरे हो क्या बोलते है Jiner breakdown Avalence breakdown में क्या होता है कि आप क्या करो reverse bias voltage क्या करो increase कराते जाओ increase कराते जाओ तो क्या होगा कि जब आपको ये मालूम है कि P side क्या है Minority Charger क्या है Electron है और N side क्या है Minority Charger क्या है Hole है तो ये जो P side और N side जो Minority Charge Copenh regarder है वो क्या करेंगे reverse bias voltage से क्या करेंगे kinetic energy क्या करेंगे gain करेंगे और large kinetic energy से क्या करेंगे move करेंगे और during crossing the junction क्या होगा they will collide with the क्या होगा electron hole present in the क्या होगा depletion region and during collision they will knock out electron and hole pair और जब ये electron hole pair को क्या करेंगा knock out करेंगे तो उससे क्या होगा large amount of current क्या हो जाएगा flow होगा जब क्या होगा reverse bias voltage होगा certain voltage से क्या हो जाए above हो जाए certain voltage के क्या हो जाए जिसको हम क्या बोलते है जिसको बोलते है avalanche breakdown breakdown voltage ठीक है दूसरा जो mechanism होता है जिनर breakdown में क्या होगा कि सब्सक्राइब जैसे मैंने बोला कि highly doped highly doped PN Johnson diode तो highly जब ज़्यादा हम doped कर देंगे तो क्या हो जाएगा wheat तब तर depletion region क्या हो जाएगा strong thin हो जाएगा तो electric field जो exist होगा वो क्या होगा बहुत ही ज़्यादा होगा 10-5, 10-6 volt per meter यह जो high electric field है वो क्या करेगा जो Johnson पे क्या है electron है उनको क्या करेगा उनको क्या करेगा तूल अप करेगा और इससे क्या होगा covalent bonds होगा वो क्या होगा break हो जाएगा और large amount of क्या होगा current flow होगा in the reverse bias condition जिसवर्म क्या बोलते है जीनर breakdown बोलते है तो generally क्या होता है ठीक है generally अपना जो काम है क्या होगा कि जीनर जीनर डायोड क्या होगा जीनर यह याद रखना है जीनर डायोड ठीक है act as यह क्या होगा voltage voltage regulator in क्या होगा जीनर जीनर डेकडाउड breakdown रेचाएग ठीक है जीनर डेकडाउड रेचाएग अब देखो यह तुमको mechanism बता देता हूँ कि यह क्या होता है यहीं क्या है आई एफ फोवर्ट बायस करेंट एंड इस क्या होगा रिवर्स बायस करेंट ठीक है इस रिवर्स बायस वोल्टेज को क्या बोलता है जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज बोलता है और ऐसा क्यों होगा और देखो यह क्या होगा आई-जेट क्या होता है मीन और इधर क्या होगा आई-जेट क्या हो जायागा आई-जेट मैक्स और इसको क्या बोलता है इस इस कोल्ड क्या होगा जीनर कितना भी बढ़ा हो ये क्या हो जाएगा जीनर ब्ॉल्टेज एक्रोस जीजिनर डाकूइए लोगवह need क्युश्यीन होना कहा रिज़ा बढ़ध ही जो प्लत टू vez क्या होना चक्या हिए व९ुश्यवन क्या हो सीफूर्टि Union region में आपको क्या करना पड़ेगा ठीक है समझ में आया जीनर breakdown voltage अब क्या है देखो समझ में आया लो इस region में आपको क्या करना पड़ेगा उसको यही ब्रेकडाउन रिजन जैसे मैं आपको बता रहा हूं ठीक है अब क्या होगा कि इसका अब आप बोलो कि सरी ऐसा वोल्टेज कैसे रहाएगा कि जीनर डायोट जो होगा उसके बारे में ठीक है जीनर डायोट के दो स्टेट होंगे पहले स्टेट आप हम क्या पढ़ लेते हैं स्टेट ऑफ जीनर डायोट इस्टेट आप क्या होगा इंचीनर डायोट है यह क्या है यहीं तुम्हारा जीनर डायोट है ठीक है और यह तुम्हारा इंपुट वोल्टेज है ठीक है और यहीं क्या है लोड रेश्टेंस है जिसको हम आरल बोल रहे हैं यहां मुझे क्या करना है आउटपुट लेना है गया है और इसका ब्रिक्डाउन बोल्टेज दिया रहे गहाए वीजए और आप देखो क्या होगा जब तक यह जीनर क्या होगा जीनर ड्रीकडाउन रीजन में नहीं है तो इसके क्रॉस बोल्टेज जीनर ड्रीकडाउन जीनर के एक्रोस वीजेट से कम वोल्टेज होगा तो यह क्या हो जाएगा आपका उपंस्यूच की तरह काम करेगा ठीक है और जैसे ही क्या होगा यह क्या हो जाएगा जीनर रीजन में चला जाएगा इसके एक्रोस जो वोल्टेज हो जाएगा क्या हो जाएगा वीजेट हो ज तो इंस्पाइट आप चेंजिंग एनिफिंग इंसाइड दो इन्पूट क्या हो जाएगा आउपट वोल्टेज विल भी क्या होगा अनएफेक्टेड और अन अल्टर ठीक है इसी कौम क्या बोलते हैं जीनर डायोट एजेट क्या बोलते हैं वोल्टेज रिगुलेटर अब इभी आप से पूछा जाएगा कि तो क्या होगा आर वी और क्या हो जाएगा बीजेट देखो यहां से क्या होगा आई यहां से क्या होगा आई जेट और यहां से क्या होगा आई एसे हम सुच सकते हैं अब यह बोलो कि सरे करेंट का फ्लो होगा नहीं फ्लो होगा वोगा ठीक है यहां यदि मैं वोल्टेज भी आउटपुट समझ में आया ना यहां इसको हम भी ओ माल लेते हैं तो भी ओ तो देखो क्या होगा इसके एक्रोस जदी वोल्टेज क्या हो जाएगा इसके एक्वल हो जाएगा तो जीनर डायोड क्या हो जाएगा वोल्टेज जीनर डायोड जो होगा क्या होगा रेगुलेशन वोल्टेज I mean ब्रिकडाउन रीजन में चला जाएगा और जब रहा है on on state लीख है देखो द्यान से दो state होगा on state on state कि में क्या होगा कि इव देखो इव क्या होगा इव भीजेट I mean भीओ इज क्या होगा greater than equal to क्या हो जाएगा भीजेट देन क्या हो जागा देन जीनर डायोड विल अपरीट अपरीट इन क्या होगा जीनर जीनर ब्रेकडाउन देजागा ठीक है ओन स्टेट में क्या होगा कि सिच्विसन में क्या होगा ठीक है ओन स्टेट में हो जाएगा और तो क्या हो जाएगा करेंट जो होगा क्या हो जाएगा करेंट करेंट त्रू क्या हो जाएगा त्रू जीनर डायोड इंक्रीज शार्पली N क्या हो जाएगा N Voltage A Cross A Cross क्या होगा R R L Remain क्या हो जाएगा Remain ठीक है तो उस situation में हम क्या करेंगे कि equivalent circuit हम ऐसे draw करेंगे देखो द्यान से On state में क्या करेंगे On state याद रखना है यही दो point याद रखना है On state में क्या करेंगे E क्या होगा तुमारा Simple इदर से क्या हो जाएगा E R L और इदर क्या हो जाएगा I J और इदर क्या होगा तुमारा Sorry, इसको हम क्या करेंगे इसके reverse bias voltage से हम क्या करेंगे इसको replace कर देंगे समझ में है ना यहां क्या है On state में क्या करना है Replace Replace क्या हो जाएगा I mean replace जीनर डायोर वीट क्या होगा वीट भीजट जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज इससे क्या करना है Replace कर देना है और उसके बाद तुम को क्या करना पड़ेगा जो questions पूछा जा तुम क्या कर सकते हो असानी से solve कर सकते यह उन से रुप यह अपको चेक करना है कि आफ एस्टेट में है या नहीं है क्या देखो इसमें आमने वेरिकल सॉल्व करेंगे आफ से जीनर ब्रेकडाउन वोल्टेज है क्या दिया हुआ है ठीक है समझ में आया यह सिम्पल ऐसी कर लो सबसे अच्छा है सिम्पल सरकीट ड्रॉव कर लो उसको हम देखेंगे वन बाई मन देखेंगे ठीक है यह क्या होगा भीजे तो यदि क्या होगा इफ बेखो द्यान से इफ भी इस लेस दन क्या होगा भीजे देन क्या होगा देन डायोड विल एक्ट एज पोपन स्विच स्विच तो यहा हम क्या करेंगे डायोड को क्या करेंगे जो जीन डायोड होगा उसको क्या करेंगे open switch से क्या करेंगे replace करेंगे ठीक है I mean इस situation में IJ is equal to 0 हो जायगा बस 2 point क्या करना है याद रखना है कि off state में हो जो होगा क्या हो जाएगा open switch की तरह काम करेगा और on state में क्या होगा ये close switch की तरह काम करेगा अब देखो इसमें तुम से numerical पूछा जाएगा generally जैसे एक example देख लो कि find क्या होगा find current क्या होगा in the in the circuit son in the क्या होगा in the figure below ठीक है अब दिखो यहां simple दिया हुआ है ठीक है अब यहां तुमसे मैं एक question पूछता हूँ देखो द्यान से तुम बता सकते हो देखो यह क्या होगा तुम्हारा five kilo यह 100 I mean 10 kilo माल लेते हैं और this case माल लो के 50 volt है जीनर ब्रेकडाउन ब्रेकडाउन में कि तुमसे पूछा जाए कि find क्या होगा find देखो द्यान से find यहां ऐसे छोड़ दो इसको हम ऐसे दो इसमें दो question मैं सोच रहा हूं मैं यह सोच रहा हूं कि what should be the minimum value of V so that जीनर डायोड act as a voltage regulator ठीक है देखो यह जदी open switch की तरह काम करेगा तो जैसे input voltage change करोगे वैसे क्या होगा इधर output voltage भी क्या होगा change जाएगा लेकिन जैसे ही यह क्या होगा जीनर रीजन में चला जाएगा तो इसके across voltage क्या हो जाएगा constant हो जाएगा इसके across voltage क्या हो जाएगा constant हो जाएगा तो मैं आपसे पूछू हूं यहां यह नहीं यहां देखो मैं दूसरे तरह से मैं एक question को पूछता हूं कि find the value of M क्या होगा find क्या होगा find value value of V so that so that zhynar diode zhynar diode act see so that the zhynar diode operate operate in breakdown region that is क्या होगा zhynar diode diode act as voltage regulator voltage regulator का मतलब क्या होगा कि इसके across voltage होगा तो यहीं क्या होगा output voltage होगा और यह always क्या होगा देखो इस टाइब का problem solve करने के लिए ठीक है तुम कैसे इसका value find out करोगे बताओ इस टाइब के questions को कैसे deal करोगे या इसका कभी कभी इसका range भी पूछा जा सकता है what should be the range है न एक तो minimum value होगा उसके correspondence iz और ie यह भी पुछा जाएगा चलो उसको हम देखते हैं अब देखो क्या होगा इस condition में क्या करेंगे consider क्या consider देखो step देखो क्या करें हमको क्या करना है इसके cross क्या करना है voltage निकालना है और वो voltage जो होगा वो क्या हो जाएगा यदि 50V के क्या हो जाए इससे equal और इससे ज्यादा हो जाए ते क्या हो जाएगा जीनर breakdown region में चला जाएगा तो हम क्या step में क्या consider करेंगे कि consider diode as open switch and find open voltage voltage across it late क्या होगा इस voltage voltage is क्या होगा भीनर तो क्या होगा इफ क्या होगा इफ भीनर इस greater than equal to क्या होगा भीजिट जीनर breakdown voltage देन क्या हो जाएगा देन डायोट विल अपरेट इन जीनर breakdown region जीनर breakdown region क्या है जीनर breakdown region ठीक है अब पहले इसको हमने क्या किया थे देखो हमने क्या किया देखो द्यान से इसको open circuit से क्या क्या replace कर दिया याद रखना है इसी क्या क्या यह खोड़ेश रे क्या होगा आर प्लस क्या होगा आर इंटु क्या होगा आर यह समझ में आया क्या है कैसे लीग दिया त्यों अब कुछ कुछ नहीं करना है ठीक है अब यहाँ भी ओ मालम चल गए अपने को अब देखो भी ओ क्या होगा भी इंटू यह कितना है फाइब अपॉन फिप्टीन आप मिन भी अपॉन क्या है त्री क्या है अब यहाँ लिखेंगे क्या लिखेंगे डायोड विल क्या होगा विल अपरेट अपरेट इन ब्रीकडाउन रिजन इफ वी ओ इस ग्रेटर दैन इक्वल तो क्या होगा भी जिट क्या हो जाएगा भी बाइट दैन इक्वल टो क्या होगा कितना है 50 तो यहाँ कर लिख सकते हैं वी इस ग्रेटर दैन इक्वल टो क्या होगा 150W. अब यहादी तुमारा व्रटिज यहाँ 150 World से क्या होगा कम होगा तो डायोट होगा गा जीनर ब्रेक डाउन में नहीं जाए गा और जिएनर ब्रेक डाउन में नहीं जाएगा तो इस लाओ किया करेंगें सर्कुिट से क्या करेंगेंil और आफ एस्टेट में चला जाएगा और आफ एस्टेट में जाएगा तो इसको सर्कुट से क्या करेंगे? अटा देंगे. समझ में आया ना? तो ऐसे हम क्या करते हैं? जब भी आप सको पूछा जाए कि कि कितने इंपुट वोल्टेज की ज्वरत है कि जो जीनर डायोड हो क्या हो जाए? जीनर ब्रेकडाउं रिजन में चला जाए या वोल्टेज रेगुलेटर की तरह हम उसको यूज करें उसके लिए क्या करना है? जीनर डायोड को क्या करो? सर्कुट से आठा दो इसके क्रॉस वोल्टेज लिख लो यदि ये वोल्टेज जो हमने कैल्पुलेट किया जिसे हमने इसको ओपन वोल्टेज माना है यदि वीजट के बड़ा और इसके इकवल हो रहा है इसका मतलब क्या है? कि जो जीनर डायोड होगा हो क्या हो जाएगा? कौन से रिजन में जाएगा? जीन किम तरह के problem generally पूछे जाते हैं यह तो मैंने बता है तुमको बाद में हम आते हैं देखो एक क्या हो सकता है देखो RL क्या होगा वैरियेबल होगा एक भी वैरियेबल होगा और एक केस में क्या होगा दोनों constant होगा ठीक है तो इस टाइप के problem को हम कैसे deal करेंगे क्या होगा प्राब्लम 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 बेस्ट आन क्या होगा जीनल डायोड तीन तरह के problem कुछे फर्स्ट जो टाइप है कि वैं क्या होगा वैं इन्पुट वोल्टेज क्या होगा ओं है इन्पुट वोल्टेज और प्राब्लम हर exagger मियूंत सय क्या होगा आर य कि पांद face यह कुश्चन नहीं होगा देखो द्यान से यही तुम्हारा क्या है इंपूट वोल्टेज है इसको करेंट लिंटिंग रेश्टनस बोलते हैं और यह तुम्हारा क्या है यही तुम्हारा क्या है लोड रेश्टनस यहां मुझे क्या कर रहे है आउटफुट लेना इसका जीनर ब्रिकडाउन वोल्टेज दिया रहा है इसको हमने क्या मान लिया वेज़े यह आर है और यह क्या है तुम्हारा भी सबसे पहले है चीक करो कि डायोड जो है और क्या है अन एस्टेट में है आफ एस्टेट में है आफ एस्टेट का मतलब क्या हुआ कि जीनर ब्रेकडाउन रीजन में है आफ एस्टेट का मतलब क्या हुआ कि जीनर ब्रेकडाउन रीजन में नहीं है तो उसके लिए हम क्या कैसे चीक करेंगे फाइंड देखो पहले क्या है हीट अब क्या होगा डायोड और प्रेट में रिपलेश देखोँ क्या होगा ओपन स्विच फाइब find voltage across it late late this voltage this voltage is क्या होगा V-net समझ में आया ना देखो क्या है हमने क्या किया इसको open switch से क्या क्या replace कि जैसे कि मैंने अभी बताया था यही RL है यह R है और यह क्या V है इधर क्या V-O है यह दोनों parallel में होगे ठीक है अब देखो यहां से V-O हमने क्या क्या calculate कर लिया यह कितना हो जाएगा RL V upon क्या होगा RL प्लस R ठीक है यहां से तुम क्या कर सकते हो छेप कर सकते हो ठीक है अब क्या होगा कि इफ यह मालम चल गए है यहां से क्या करो तुम यह voltage calculate कर लो ठीक है अब यहां लिखेंगे क्या होगा क्या होगा इफ अब दो situation होगा देखो जान से ठीक है दो क्वाइंट होगा, क्या होगा, if, case first में लिखेंगे, क्या होगा, if, vo is greater than, equal to, क्या होगा, या पहले लिख लेते हैं, क्या, least than, क्या होगा, भीजिट, then, diode, will, क्या होगा, will, act, as, क्या होगा, open switch, ठीक है, जब open switch में होगा, तो आपको यह मालूम है, क्या करना है, ठीक है, यहां से current, I, मालूम चल जाएगा, तो देखो, यहां, यही voltage मिलेगा, देखो, V out, ठीक है, और यह V out कितना होगा, यह RL हो गया, यहां से V out, is equal to क्या होगा, देखो V, RL upon क्या होगा, R plus क्या होगा, अब देखो, तुम input voltage यह दी change करो, input voltage चेंज करोगे, तो output voltage क्या होगा, चेंज होगा, तभी voltage regulator नहीं हो रहा है, voltage regulator के लिए, तभी हम विच करते हैं, जब डाइवोड क्या हो, और on state मो, समझ में आया ना, याद रखना, जब आप क्या करोगे, input voltage चेंज करोगे, तो output voltage भी क्या होगा, चेंज हो जाएगा, तो यह आपको क्या मिल गया आई, और यहां current होगा, भी अपॉन क्या होगा, आर प्लस क्या होगा, ठीक है, ओफ एस्टेट के लिए हो गया, अब जब क्या होगा, दूसरा case इसमें क्या होगा, देखो, case second, then, if क्या होगा, if V, तो Is क्या होगा, greater than, equal to क्या होगा, वीजेट, then, then, डायोड वील क्या होगा, वील, बी, इन क्या होगा, on state, on state में क्या करना है, डायोड को उसकी जीनर, ब्रेकडाउन वोल्टेस से क्या करना है रिप्लेस कर देना है ठीक है क्या करना है रिप्लेस कर देना है तो सर्कुट कैसे हो जाएगा देखो पॉन स्टेट में याब vl लिखलो इसको ठीक है यह r हो गया यह v हो गया देखो इधर से क्या होगा आइजेट यह कितना हो जाएगा vz और यह क्या होगा il तो तुम निकाल सकते हो, देखो, I is equal to क्या होगा, I is equal to क्या होगा, I L, तुम यहां से, देखो, I nिकाल सकते हो, I is equal to क्या होगा, B minus BZ upon क्या होगा, R, ठीक है, I L भी निकाल सकते हो, I L equal to क्या होगा, BZ upon क्या होगा, R, सब चीज़ यहां से निकाल सकते हो, समझ में आया है ना तो on state में क्या करना है जीनर डायोड को जीनर ब्रिकडाउन वोल्टेज से क्या करना है रिप्लेस कर देना है off state में क्या करना है जीनर डायोड को क्या करना है open switch से क्या करना है रिप्लेस करना है अब देखो इस case में तुम कुछ भी voltage change कर लो देखो इसके cross voltage होगा व्जेड ही होगा नै ये व्जेड कभी change होगा क्या input तुम कुछ भी करो input कितना हुए change करो व्जेड change होगा क्या नहीं हो कि तो fix है यार तो जब ये fix है तो output voltage भी क्या होगा फिक्स हो गया, इस case में क्या हो जाएगा VL is equal to क्या होगा, VZ is equal to क्या होगा constant, तो यही सी को हम क्या बोलते हैं, voltage, regulator, बोलते हैं, ठीक है एक case यह था दूसरा case हम आते हैं कि इभेंद क्या होगा, E अब देखो ज्यान से अब तुमसे कभी-कभी पुछा जाएगा कि इसका कितना minimum value होना चाहिए, कि यह क्या हो जाएगा, जीनर breakdown region में चला जाएगा, यह भी पुछा जाएगा, तो पहले case में हमने क्या किया, दोनों को क्या किया, fix रखा, दूसरे case में देखो, हम क्या consider कि और यह आरल क्या है, I mean type 2 पन क्या होगा, वन, भी क्या होजाए, भी constant ठीक है, एंड लोड resistance, I mean आरल क्या होगा, अनुट क्या होगा, अनुट कॉस्ट ठीक है, अब देखो, यहां से इस में numerical आता है, इसलिए मैं यह बता रहा हूँ यहां क्या है घीजिट दिया हुआ है यहां यहां भी क्या करना है तुमको बताओ पहले तुम इस्टीट चीक करना है तो क्या होना चाहिए कि लिए क्या होना चाहिए और क्या होगा फॉर है है नाओ चीक करना है तो मुझे क्या करना है इसके एक क्रोस हम क्या निकालने है भी आपन वोल्टेज नाओ क्या होगा calculation क्या है calculation अब क्या होगा open voltage across genod ठीक है open voltage के लिए इसको क्या करना है मुझे replace कर देना है क्या से open switch से अब देखो तो यह V O कितना होगा बता सकते हो तुम देखो V R L upon क्या होगा R plus क्या होगा अब यहां से तुम से पूछा जाएगा Now देखो तो Diode will be क्या होगा Diode Diode will be क्या होगा Will be in on state in on state on state में कब होगा जब इसके cross voltage हो जाएगा जिनक ब्रेकडाउन voltage 7 in क्या होगा V O is क्या होगा greater than क्या होगा V O का value रखो यह तो देखो V upon क्या होगा R L upon क्या होगा R plus क्या होगा R L is greater than equal to क्या होगा V Z ठीक है यहां से तुमको मालूम चल जाएगा देखो यहां से तो V R L is greater than equal to क्या होगा V Z into क्या होगा R plus क्या होगा R L ठीक है, यहां से देखो, RL क्या हो जाएगा, V minus VZ, it's greater than equal to क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, VZ R, ठीक है, यहां से देखो, RL, RL mean, mean is equal to क्या हो जाएगा, VZ R upon क्या हो जाएगा, V minus क्या होगा, VZ, इतना minimum resistance होगा इसका किसका load resistance का तेक इधर चला जाएगा conduction statement चल जाएगा समझ में आया ना तो हमने RL मिन यहां निकाल लिया ठीक है तो ऐसे हम क्या करते हैं जब भी क्या करो तो इसको open consider कर लो load resistance के cross voltage निकाल लो और फिर वहाँ से condition use कर सकते हैं हम क्या लिख सकते हैं note में देखो ध्यान से यह minimum resistance हमने क्या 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 लिखेंगे है क्या कि if, note में क्या लिखेंगे है, note में, if, क्या होगा, RL is greater than, equal to, क्या हो जा है, R mean, then, then diode will be, क्या होगा, in, jiner, breakdown, region, अब ये, जब jiner, breakdown, region में हो जाएगा, उस situation में, मुझे क्या करना है, jiner, diode को, simple, क्या करना है, एक, battery से, replace कर देना है, जिसका, voltage क्या होगा, जीनर, breakdown, voltage के, क्या होगा, समझ में आया ना, बस, इधर क्या होगा, I, Z, ठीक है, इधर तुमारा, I, R, और यहां क्या होगा, I, ठीक है, समझ में आया ना, यदि क्या होगा, if, यहां लिखने, if, R, L, इस लिखने, क्या होगा, R, मिल, अभी मैं एक एक जांपल लेता हूँ, ठीक है, R, मिल, देन, क्या होगा, देन, डायोड, डायोड, विल क्या होगा, विल, एक्ट, एस, क्या होगा, उपन स्विच, तो उपन स्विच की तरह काम करेगा, तो कुछ नहीं करना है, क्या करना है, इसको सर्किट से वगाद हो, यार, है, बोलो कि तुमारा कोई काम नहीं है, खीक हो जाएगा, R, L, R हो गया, और ही क्या हो जाएगा, तुमारा, V हो गया, ठीक है, और यहाँ, I, V is equal to क्या होगा, V upon R plus क्या हो जाएगा, R L, और V L is equal to क्या होगा, I, R L, ठीक है, तो ऐसे हम क्या करते हैं, प्रॉब्लम, स्वल्व करते हैं, इस टाइप, बस इससे ज़्यादा कुछ जीन डायोड में है, तुमको नमरिकल नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, जैसे देखो, यह question मैं बूलता हूँ, पहले वाला ही question जीन, यहाँ क्या example देखो, चलो इसको 80V माल लेते हैं, यह 5K, ठीक है, यह तुमारा क्या है, ठीक है, यह भीजे जो दिया हुआ है, 50V, समझने आया ला, तो तुमसे पुछा गया है कि, फाइड, फाइड, आरेल, क्या होगा, मीन, सो देट, सो देट, डायोड, एक्ट, एज वोल्टेज लेगुड़ेटर, अब जल्दी बताओ, वोल्टेज पहले क्या करेंगा, ओपन वोल्टेज बताओ, उपन वोल्टेज कितना होगा, देखो तो क्या होगा, अरे बताओ, कितना होगा, 8, 80, इंटु क्या होगा, RL upon क्या हो जाएगा ठीक है RL upon क्या हो जाएगा R plus क्या हो जाएगा RL अब लिखेंगे क्या होगा समझ मैंने यह open voltage होगा ना अभी मैंने बताया था direct link दिया अब हम क्या मानें हैं कि if क्या होगा if V O is greater than क्या होगा भीजेट देन दायोड will act will act as voltage regulator voltage regulator का मतलब क्या होगा है कि ओन स्टेट में चला जाए ठीक है सहुझ में आयना था है यहां से रखो यह कितना है 50 क्या है 80 into क्या होगा RL upon R plus RL is greater than equal to क्या होगा 50 cancel हो गया तो 8 RL is greater than equal to क्या होगा 5 R plus 5 RL यह क्या हो जाएगा 3 RL is greater than क्या होगा 5 R तो RL is greater than equal क्या होगा 5 3 तो RL mean कितना होगा देखो यहां से मालम चल गए RL mean कितना हो जाएगा 5 upon 3 into क्या होगा 5 I mean 8.33 Kilo इतना यदि minimum resistance होगा तो डायोड जो होगा क्या हो जाएगा on state में चला जाएगा ठीक है अब इसमें एक third जो टाइप है वो मैं बता देता हूँ बस last type है उसके बाद हम transistor पढ़ेंगा और photo diode solar से लिए तुम खुद से पढ़ लेना उसमें कुछ नहीं है केवाल उसका definition देख लेना जोहां से numerical आता है वो मैंने बताया जैसे diode से numerical आता है वो मैंने बताया जीनर डायोड से numerical कैसे कितने variation होंगे सब बता देता हूँ मेंस में question आएगा और असान भी आएगा यदि आप केवाल note book भी देख करके जा रहा हो तो इससे जीनर डायोड से question नहीं छुटने वाला है ठीक है थर्ड जो type है वो क्या है देखो type 3 मैं क्या है कि when क्या होगा when V is not constant ठीक है बट जो मैंने बता दिये बट बांक जेखो कि यहीं आम क्या लेंगे आउटफट वोल्टेज लेंगे ठीक है यह भी दिया हुआ है अब सबसे पहले तुमको क्या करना है यह पूछा जाएगा भी एक कोश्चन मैंने बताया भी था कि पहले तुम यह कैल्कुलेट करो कि मिनमम क्या होगा कि भूग क्या होगा फाइड यहां मैं बता देता हूं find मीनम्म क्या होगा व्लू अब क्या होगा भी व्लूदट डायोड डायोड ऑपरेट न क्या होगा ओने स्टेट अब जल्दी बता दो क्या होगा डायोड़क्ण open voltage कितना होगा बता open voltage के लिए क्या करना है इसको हटा देना है तो direct मैं लिख दूँ चलेगा देखो solution क्या लिखता हूँ भी out open voltage कितना हो जाएगा भी RL upon क्या होगा R plus क्या होगा RL ठीक है यही होगा न इसको open कर दो यार इसको क्या बोलता है open voltage एक्रोस क्या होगा open voltage एक्रोस जीनर डायवर ठीक है अब क्या लिखेंगे इव अब यहां से तुम्हें क्या हो जाएगा इव क्या होगा इव भी नट इस ग्रेटर दैन इक्वल टू क्या होगा भी जिट देन क्या होगा देन चैसे लिखेंगे डायोड क्या होगा डायोड विल बी क्या होगा विल ऑपरेट विल बी इन ओन एस्टेट इफ क्या होगा इफ वी ओ इस ग्रेटर दैन इक्वल टू क्या होगा भी जिट ठीक है अब यहां वैलू दखो देखो वी इस ग्रेटर दैन इक्वल टू क्या होगा वन प्लेस आर अपॉन क्या होगा आरल बस हो गया कुछ नहीं है यहां से तुमको मिनिमाम वॉल्टेज मालम चलिए इस टाइप भी कोश्चन पूछे जाएंगे जो मैंने बताया था तुमको तब यहां क्या लिखेंगे अर्डों क्या होगा अर अबबन प्लेस आर अपॉन क्या होगा आरल इन्टू यहां लिखेंगे इफ क्या होगा इफ भी इस ग्रेटर दैन क्या होगा इक्वल टू गीमिन वैं प्लेश डायोड अक्ट एज ओल्टेजरेग नीटर ठीक है यह ओन स्टेट यहां क्या करेंगे देखो द्यान से जब वोल्टेज रिगुलेटर की तरह करेंगे हम इसको तो डायोड को क्या करेंगे ब्रेकडाउन वोल्टेज से क्या करते हैं अब यहां से दो वैलू होगा इसका देखो द्यान से यही से हम क्या करेंगे यह क्या होगा इल और यह क्या होगा आई अब यहां से हम दो value निकाल सकते हैं ठीक है देखो द्यान से अब 1.2- Matt ठीक है अब यहां से तुम से पूछा जाएगा कि minimum current बताओ तो i z mean क्या हो जाएगा mean equal to क्या होगा i mean minus क्या हो जाएगा i l जोको तो i l constant होगा क्या i l is equal to लिख सकते हैं b z upon क्या दिखेंगा r l ठीक है और i is equal to क्या होगा b minus b z upon क्या होगा r तो हम लिख सकते हैं i mean is equal to क्या लिखेंगे b mean minus क्या लिखेंगे b z upon r समझ में आया ना यहां i mean का value रखते होगे उसके बाद क्या करोगे अब देखो तो i mean हम ऐसे calculate कर सकते हैं कैसे calculate करेंगे i z mean is equal to क्या होगा b mean minus क्या हो जाएगा b z upon r minus क्या होगा b z upon क्या होगा r उसी तरह क्या होगा i z max is equal to क्या होगा b max minus क्या होगा b z upon r minus क्या होगा b z upon क्या होगा तो maximum jiner diode current जो होगा तो यह हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा minimum हो जाएगा ठीक है अब यहां एक second point क्या होगा इफ क्या हो जाएगा इफ इफ भी भी इस लेस दन क्या हो जाएँ भी मीन देन देन डायोड एक्ट आज ओपन स्विच ओपन स्विच ठीक है और circuit जो होगा वो इस टाइप से होगा है कुछ नहीं है यह असान है बस तुमको दो point यहां ठीक है यहां से आई इधर i z क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा इधर क्या होगा Ce Nair अ क्या ट्रांजिस्टर के तो आज क्लास में लिए आपका ट्रांजिस्टर क्या होगा ज़ीश हो जाएगा ठीक है तो आज ट्रास में इसके बाद क्या होगा पिर ट्रांजिस्टर देखेंगे Okay, thank you. Thank you.